आप सब दोस्तों का एक बारी फिर से अवेकन ब्रेंस पर स्वागत करता हूं एक नए वीडियो में एक नए अपडेट के साथ दोस्तों यह अपडेट है जमू कश्मीर पब्लिक सर्विस कमिशन की तरफ से पहले एल जी साहब ने अपने ट्विटर हैंडल पे ट्विट करके एज रिलैक्जेशन दी जेंड के कमबाइंड कम्पिटेट्व प्रिलिम्नरी एक्जामिनेशन के कैंडिडेट्स को एस्पाइरेंट्स को उसके बाद अकॉर्डिंगली जी एडी ने भी नोटिफिकेशन निकाला और उसी के चलते आज जेके PSC ने अपनी ओफिशल वेबसाइट पे उस नोटिफिकेशन को पब्लिश कर दिया है दोस्तो इसके बारे में हम यहाँ पे इन डिटेल डिसकस तो करेंगे ही आगे बढ़ने से पहले अगर आप पहली बार अवेकन ब्रेंज यूट्यूब चैन इन फ्यूचर भी आपको इसी तरह मिलता रहे कॉंटेंट अच्छा लगा इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी इन्फॉर्मेटिव वीडियो लगा तो लाइक शेर और कमेंट करना ना भूलेगा तो बिना वक्त कवाए चलो शुरू करते हैं तो यहां पर आप देख सकते हैं दोस्तों सब्जेक्ट एंड रेफरेंस जम्मो एंड कश्मीर कम्बाइंड कम्पिटेट्व प्रिलिम्नेरी इग्जैमिनेशन 2022 नोटिफिकेशन एसो 238 डेटिड 11 मेई 2022 इशूड बै जो मैंने कहा जर्नल एड्मिस्टेशन डिपार्टमेंट ने कि LG साहब ने जो आडर किया हो वो GAD को तो जरूर पब्लिश करना पड़ता है और जब GAD पब्लिश करता है तो फिर वो कंसर्ण डिपार्टमेंट को भी नोटिफाई करना पड़ता है तो यहां पर नोटिस दिया गया है आज की डेट का डेट है यहां पर 12 मेई 2022 और यहां पर हम फर्दर इस नोटिस को पड़ते हैं परस्वेंट अपान दे इस्वेंस अफ एसो 238 डेटेट 11 अफ मेई 2022 बाई जी अडी जर्नल अडिस्टेशन डिपार्टमेंट इस नोटिफाइड वर दी इन्फॉर्मेशन अफ आल दे अस्पारेंट यहां पर दे आइटम नंब इस रिगार्डिंग जेंड के कंपाइड जेंड के कंबाइड कंपिटेटिव प्रिलिम्नरी एक्जामिनेशन 2022 शेल भी सब्सुटूटेड एज अंडर अब यहां पर आप देख सकते हैं एज रिलैक्जेशन एज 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 ऑन फर्स जनवरी 2022 दे रिक्वायर्मे एज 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 फॉर के कंडिदेट्स बेलांगिंग त ओपन मेरिट कंडिडेट डूसरा है यहां पर अब फांट रिजो के इघ्ली और एंड इंड in-service कंडिडेट्स और उसके बाद के पाद पिसीजिकली चैलेंज ध इस गिवन बिलो तो यहां पर आप देख सकते हैं शी और इन सर्विस के लिए 37 साल और फिजिकली चैलेंज के लिए 38 साल फिर यहां है not burn after और यहां है not burn before तो यह data भी यहां पर mention की हुई हैं तो आप इसको देख सकते हैं फिर उसके बाद provided further that in service candidate who has completed two years service on 1-1-2022 in substantive capacity to be certified by the head of the department shall alone be eligible to claim the benefit of under age limit और उसके अलावा भी यहां पर बाते की गई प्रोइड also that the candidates already holding a civil post in the union territory of Jammu and Kashmir shall submit the hard copy of downloaded online application through their respective head of office to the commission and in case the commission receives intimation from withholding permission from employer in respect of the candidates who has applied for or is appearing in the combined competitive examination his application shall be rejected and candidates also cancelled such a candidate may however before allowed to appear in the examination afresh subject to the condition that the said candidate is otherwise eligible under rule उसके बाद note two years of service for the above purpose will be determined as on 1-1-2022 as the 1st January is relevant for the purpose of determining of the age in service इसके बाद Consequent upon the above यहां पर आप देख सकते हैं the last date for filling online application form is extended to 25-2022 the cut-off date for determining the eligibility as regards acquisition of the domicile certificate and educational and professional qualification shall be 26 May 2022 इसी तरह से मुश्ताक एहमद JKS Additional Secretary Jammu and Kashmir Public Service Commission यहां पे date mention की गई है और बाकी copy to attach किया गया है तो इसी तरह से दोस्तों यही अपडेट देना है वाला था मैं और इसी अपडेट के बारे में हम बात यहां पे कर रहे थे I hope कि यह अपडेट आपको अच्छा लगा होगा दोस्तों अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी तरह के content को वी आपके अवेकंब्रेंज या अवेकंब्रेंज और अवेकंब्रेंज गध्लेस यौल